वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें जनसत्ता.com बेल आइकन दबा कर पाएं लेटिस्ट नोडिफिकेशन्स पीच बहुत गहरी दोस्ती हुआ करती थी उस दोर में एक दिन भी ऐसा नहीं गुजरता था जब दोनों के बीच बातचीत ना होती हो। सुब्रमनियम स्वामी हारवर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ाते थी। साल 1970 में उन्होंने अपनी नौकरी चोड़ दी और भारत वापस लोटाए। उनके स्वधेश लोटने की सबसे बड़ी वजह जैपरकाश नारायन थी। जो उन दिनों इंद्रा सरकार के खिलाफ मौर्चा खोले हुए थे और विपक्ष को एक जुट करने में लगे थे। सुआमी जब भारत लोटे तो उनकी उम्र महज 31 साल थी। यहां जनसंग और RSS के तमाम नेताओं के अलावा वाटल भी हरी वाजपेई के करीब हो गए। खुद सुआमी कहते हैं उननीस सु सतर और इकत्तर के शुरुआती महीनों में एक भी दिन ऐसा नहीं गुजरता था जब उनकी वाजपेई से बात ना होती हूँ। वाजपेई नहीं सुआमी को धोती पहनना सिखाया था। चर्चित लेखक और पत्रकार विने सीता पती अपनी किताब जुगलबंदी दा बीजेपी बीफॉर मौदी में लिखते हैं कि उन दिनों वाजपेई पार्टी में अपनी पकड़ मजबूत बनाने में लगे थी। बेजा था। अठल बिहारी वाजपेई नाना जी देशमुक से कई मुसलों पर ऐसे हमत थी। सुब्रमनियम सुआमी कहते हैं कि वाजपेई ने मुझे से दो टूक कहा कि मैं नाना जी के साथ ना रहूं। बस तभी से वाजपेई के साथ मेरी परिशानिया शुरू हो गए। सुआमी नाना जी और वाजपेई के बीच तलखी की एक वज़ाह बताते हुए कहा कि वाजपेई काम कम करते थे लेकिन सब की नजरों में बने रहते थे। यही बात नाना जी को नापसंद थी। एक बार नाना जी ने कह दिया था भीड हम लाते हैं दरी हम बिचाते हैं और सारा शिरे अटल जी ले जाते हैं। सुब्रामनियम स्वामी और वाजपेई के बीच की दरार की दो और वज़ा रही। स्वामी की पतनी रोक्शना स्वामी अपनी किताब evolving with सुब्रामनियम स्वामी अ एर रोलर कोश्टर रैड में लिखती है कि एमरज़ेंसी के दोरां सुब्रामनियम स्वामी अंडर ग्राउंड हो गये थे। उन्हें राज्य सभा से भी निलंबित कर दिया गया था स्वामी पर इस कारवाई के खलाफ हम याची का दाखिल करना चाहते थे और जनसंग में कानूनी मसलों को देख रहे अपपा घटाटे के हम पास पहुँचे उन्हें कहा वाजपई ने साफ कहा है सौामी से दूरी बना कर रखी जाए उनका हमसे कोई संबंध नहीं है सौामी की पत्नी रोक्षना लिखती है कि दरचल वाजपई सौामी की मदद करना ही नहीं चाहते थे सुबरामनियम स्वामी और वाजपे के बीच तलकी साल 1999 में एक ऐसे मौड पर पहुँच गई जहां से वापस लोटना मुश्किल था केंदर में वाजपे की सरकार थी और जैललिता उन्हें समर्थन दे रही थी बदले में वो दो चीज़े चाहती थी पहला वाजपे सुबरामनियम स्वामी को वित्त मंतरी बना दे और दूसरा तमिलनाडू की ततकालीन करोणा निधी सरकार पर नकेल कसे वाजपे दोनों के लिए तैयार नहीं हुए वाजपे के इसी अंदाज से खफा स्वामी ने टरंप कार्ड चल दिया उन्होंने एक चाय पार्टी आयोजित की इस पार्टी में जैललीता और सोनिया गांधी को एक टेवल पर बैठाया गया इसी पार्टी मैटल बिहारी वाजपे की सरकार गिराने की पटकता लिखी गई जैललीता ने समर्थन वापस ले लिया वाजपेई सरकार बहुमत साबित नहीं कर पाई और एक वोट से सरकार गिर गई हाला कि बाद में वाजपेई सत्ता में तो लोटा है लेकिन सुबरमनियम स्वामी के साथ सारी जिंदगी तल्खी बनी रही बाकिया खाबरों के लिए देखते रही है जनसत्तर डोट को